हेलो, मेरा नाम सचिन है और हम आपके साथ पढ़ने जा रहे हैं Class 8 का चैप्टर नंबर 15 एक्सरसाइज 15 ए का क्वेश्चन नंबर 9, जो कि लीनियर इनइक्वेशन का क्वेश्चन है और icse मैथ का क्वेश्चन है। ठीक है, तो चलिए पढ़ते हैं। तो आ जाओ भाई, सॉल्व करते हैं, देखते हैं क्या लिखा हुआ है। बोला है solve the inequality 18 minus 3 in bracket 2x minus 5 is greater than 12। और यहाँ बोला गया है x is belong to W। इसका मतलब ये है जो x की वैल्यू जो आने वाली है W से आने वाली है। और W क्या है? W को नंबर सिस्टम में मैथ में बोलते हैं, जिसको नंबर सिस्टम अच्छे से पढ़ा होगा उसको पता होगा। W का मतलब होगा होल नंबर। होल नंबर क्या होता है? नेचुरल नंबर में जब जीरो को इंक्लूड कर लिया जाता है तो वो बन जाता है होल नंबर। नेचुरल नंबर जिसका यूज हम गिनने के लिए करते हैं, और जीरो को उनको इंक्लूड कर लेते हैं तो वो हो जाता है होल नंबर। ठीक है, तो यहां हम लिख देते हैं W का मतलब क्या होता है, होल नंबर। ठीक है, इसका मतलब यह है कि जो रिप्लेसमेंट सेट है होल नंबर ही होगा। ठीक है, तो ये सिर्फ हमने जानने के लिए लिख दिया है। ठीक है, अब चलते हैं W रिप्लेसमेंट सेट के। रिप्लेसमेंट सेट होल नंबर का ही होगा, तो जीरो इंक्लूड करना पड़ता है। रिप्लेसमेंट सेट, ठीक है, रिप्लेसमेंट सेट किसमें से होगा? होल नंबर से ही होगा। होल नंबर के में नेचुरल नंबर में जीरो इंक्लूड कर लिया जाता है, होल नंबर हो जाता है, सब कुछ वही रहता है। 3 4 5 डैश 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 इनफाइनाइट आगे तक होता है। ठीक है, तो ये होता है होल नंबर, और होल नंबर में से ही आता है सॉल्यूशन सेट। तो सॉल्यूशन सेट तो बाद में आएगा, सबसे पहले सॉल्व करते हैं। ठीक है, W का मतलब यहाँ होल नंबर सॉल्व करते हैं। तो क्या लिखा हुआ है? लिखा हुआ है लीनियर इक्वेशन क्या है, linear Inequations क्या है, 18 minus 3 2x minus 5 is greater than 12। तो सॉल्व कैसे होगा देखते हैं। यहाँ लिखा हुआ है 18 माइनस, इसका अंदर मल्टीप्लाई होगा 2 3 जा 6x हो जाएगा। ठीक है, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, 3 5 जा 15, 5 3 जा 15 इज ग्रेटर देन 12। अब इसको कैसे सॉल्व करेंगे? वैसे ही जैसे लीनियर इक्वेशन को सॉल्व करते हैं उसी तरीके से linear Inequations भी सॉल्व होगा। ठीक है, तो यहाँ है, रहने देते हैं सब कुछ, पहले यहाँ माइनस सिक्स एक्स को यहाँ रहने देते हैं, ठीक है, इज ग्रेटर देन ये ट्वेल्व है, ये है पॉजिटिव फिफ्टीन और ये पॉजिटिव एटीन, दोनों इधर चला जाएगा तो पॉजिटिव फिफ्टीन नेगेटिव फिफ्टीन हो जाएगा, पॉजिटिव एटीन नेगेटिव एटीन हो जाएगा, ठीक है। तो इसको हम सॉल्व कर देते हैं, तो ये है minus six x is greater than, अब यहां देखेंगे इसको ट्वेल्व को अभी रहने देते हैं और यहाँ माइनस माइनस प्लस और इसको ऐड कर, माइनस माइनस प्लस ये ऐड हो जाएगा आठ पाँच तेरह के तीन, हासिल बच्चा एक, एक एक दो एक तीन, ठीक है। तो ये हो जाएगा थर्टी थ्री और सिंबल कौन सा लगेगा, माइनस वाला, क्योंकि एटीन के पास माइनस सिंबल है, इसके पास बड़ा नंबर है ना, तो ये माइनस वाला लगेगा, ठीक है। तो अब देखते हैं क्या हो जाएगा, x six x is greater than twelve में से थर्टी थ्री को सब्सट्रैक्ट करेंगे, टू में से थ्री गया वन बचेगा, थ्री में से वन गया टू बचेगा, ठीक है। यहां बचेगा ट्वेंटी वन, सिंबल कौन सा रहेगा, माइनस वाला रहेगा, ठीक है, कौन सा, क्योंकि थर्टी थ्री के पास माइनस सिंबल है, ट्वेल्व के पास प्लस, ठीक है। तो ये हो जाएगा माइनस, इस माइनस से जाएगा तो यहां बचेगा six x is greater than twenty one, ठीक है। तो इसको अगर हम सॉल्व करें तो क्या हो जाएगा, x is greater than, no no नहीं, जब माइनस माइनस कट, जब कट गया तो सिक्स लेस हो जाएगा ट्वेंटी वन से, ठीक है। तो यहाँ सिंबल चेंज हो जाएगा, तो इसको हम लिख सकते हैं x is less than twenty one, twenty one is divided by six, ठीक है। तो ये हो जाएगा दो तीन छः, सात त्रिक इक्कीस, ये हो गया, तो ये आ जाएगा सेवन बाई टू। और सेवन बाई टू को हम क्या लिख सकते हैं, दो टू थ्री जा सिक्स हो जाएगा, वन बचेगा, तो three of one by two, तो इसको बोल सकते हैं three of one by two, तो मतलब साढ़े तीन, ठीक है। तो इसको लिख सकते हैं सेवन बाई टू को क्या लिख सकते हैं, three of one by two, three of one by two, three of one by two, ठीक है। तो इसका मतलब यह है कि सॉल्यूशन सेट <clears throat> ये लेस है ना, तो मतलब solution set three of one by two मतलब थ्री से छोटा ही होगा, तो टू और वन होगा, टू वन जीरो, टू होगा वन होगा जीरो, ठीक है। तो साढ़े तीन से छोटा क्या होगा, टू होगा, वो वन भी होगा जीरो भी होगा। तो सोल्यूशन सेट ये तो है रिप्लेसमेंट सेट है ना। अब सॉल्यूशन सेट क्या होगा तब, सोल्यूशन सेट होगा, सोल्यूशन सेट होगा टू, साढ़े तीन से छोटा टू, ये वन और उससे छोटा जीरो, ठीक है। और आंसर बुक में इस तरीके से दिया गया होगा जीरो वन टू, इस तरीके से भी दिया गया होगा। तो ये भी आंसर सही है, ये भी आंसर सही है। तो ये है इसका सोल्यूशन सेट। देख लेते हैं आंसर क्या दिया गया है, ठीक है। तो देखते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन का, फिफ्टीन है क्वेश्चन नंबर नाइन, ठीक है। तो जीरो वन टू थ्री क्या है, zero one two, zero one two three, तो ये साढ़े तीन है ना, हाँ थ्री भी हो इंक्लूड हो जाएगा भैया, वन टू थ्री, ठीक है, थ्री टू वन जीरो, ठीक है। तो ये है इसका आंसर, साढ़े तीन है, उससे छोटा थ्री, फिर टू, इस तरीके से होता ना। अब आई मुद्दे की बात, बात समझ में आई हो तो वीडियो लाइक करिए और चैनल सब्सक्राइब करिए, ठीक है, बाय।